हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। साथियों, आज की डेट में आपको जानकारी देने वाले हैं कि अपने मोबाइल के द्वारा आप कैसे रेलवे की अप्रेंटिसशिप का जो वैकेंसी आई है उसका फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। आपको जानकारी हुआ रेलवे की तरफ से ईस्टर्न रेलवे का नोटिफिकेशन जारी किया गया। आपने ये नोटिफिकेशन देखा होगा, जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी भी दिया था और कहा था कि इसके बारे में आपको जानकारी दूंगा कि कैसे आप मोबाइल से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आज आपको जानकारी देने वाले कि अपने मोबाइल से आप कैसे आसानी से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यदि आप इसकी पूरी जानकारी डिटेल्स में नहीं देखें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डिटेल्स में इसकी वीडियो देख सकते हैं। आपको यहाँ पर फॉर्म कैसे अप्लाई करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पर क्या करना है, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आपको जाएंगे तो इस तरह का आपको सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगा। नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए जाना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ऑफिशियल वेबसाइट का। आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अप्लाई now पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। तो चलिए प्रक्रिया शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद साथियों क्या करना है, यहाँ पर क्लिक टू प्रोसेस फर्दर का ऑप्शन दिख जाएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्लिक टू प्रोसीड फर्दर पे। इस पे आप जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का नया पेज ओपन हो जाएगा। उसके पहले यहाँ पर आपको ट्रेड आपको सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है कि किस ट्रेड से आप आईटीआई करें या किस ट्रेड से आप आईटीआई किए हैं और इस फॉर्म को अप्लाई करें। तो सिंपली आपको जानकारी होगा जिस ट्रेड से आप आईटीआई किए होंगे अपना ट्रेड यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि हम जिस छात्र का यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर रहे हैं वो इलेक्ट्रीशियन का छात्र है, तो हम इलेक्ट्रीशियन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्या करना है, नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा। सिंपली आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप साथियों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, दिख रहा होगा जिसमें लिखा होगा are you differently abled, मतलब कि आप दिव्यांग हैं। यदि आप दिव्यांग होंगे तो यस पे क्लिक कीजिएगा, दिव्यांग नहीं होंगे तो नो पे क्लिक करना है। तो जिसका मैं फॉर्म भर रहा हूँ उसका कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई दिव्यांग नहीं है, तो हम यहाँ पर नो पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते कुछ आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको करना क्या है साथियों, आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आप देख लीजिएगा बिल्कुल सही होना चाहिए। ऐसा ना कि ट्रेड आप कोई और है और आप कोई और सेलेक्ट कर दिए, तो ये सारी चीज़ आप मिला लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद साथियों आपके सामने कुछ इस तरह का एक नया पेज ओपन हो जाएगा। नीचे आप आ जाइएगा और यहाँ पर आपको फुल आपको इन्फॉर्मेशन भरने के लिए कहा जा रहा है। सबसे पहले आपको अपना नाम यहाँ पर फिल करना है, उसके बाद फादर का नाम, मदर का नाम और यहाँ पर अपना कम्युनिटी यहाँ पर करना है। चलिए मैं आपको पूरी सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर कम्युनिटी पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन दिख रहा है। अब यहाँ पर कम्युनिटी मतलब यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, तो जो भी आप कैटेगरी से होंगे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम एस सी सेलेक्ट कर देते हैं। आपका जो भी होगा आप सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ आपको अपना करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। और ये जो डेट ऑफ बर्थ है आपका जो मार्कशीट है हाई स्कूल का अर्थात दसवीं का जो मार्कशीट है उससे आपका मैच करना चाहिए, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, तो जो भी आपका जेंडर होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पर आपसे कह रहा है रिलीजन, और आपको यहाँ पर सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर देख लीजिए तो आपका जो भी धर्म होगा आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम यहाँ पर हिंदू है, हिंदू पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे कहा जाएगा आधार नंबर, जो भी आपका आधार नंबर है यहाँ पर फिल कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि are you an ex service में, तो आप होंगे तो यस कीजिएगा, नहीं होंगे तो नो क्लिक कीजिएगा। तो हम सिंपली नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि are you word of any of the following, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट पे क्लिक करना है और नीचे आप आ जाइएगा। ठीक है, आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए ध्यान से आप देखेंगे तो आपको सेलेक्ट में आ जाएगा, समझ में आएगा, नहीं तो आप ध्यान से नहीं देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मोर पे आपका या नीचे आप आ जाए तो यहाँ पर आपको नन का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको सिंपली क्या करना है, नन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी आप डालिएगा। ध्यान रखिएगा ईमेल आईडी आपका बिल्कुल सही होना चाहिए, क्योंकि इसका जब यहाँ पर मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा तो आपके मोबाइल पर एक मैसेज आएगा। ठीक है, तो ईमेल आईडी आपका बिल्कुल सही होना चाहिए। और नीचे ध्यान रखिएगा वही ईमेल आईडी आपको दोबारा लिखना है बिना कॉपी पेस्ट किए, क्योंकि यहाँ पर कॉपी पेस्ट करेंगे तो ये आपका होगा नहीं है। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर क्लिक कीजिएगा, मोबाइल नंबर भी आपका सही होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिए मोबाइल नंबर एक इसमें बना और एक इसमें, दोनों में मोबाइल नंबर जो होना चाहिए सेम होना चाहिए। इसके बाद अपने रेलवे स्टेशन का नाम लिखिएगा, जो आपके नज़दीकी रेलवे स्टेशन होगा उसका यहाँ पर नाम लिखिएगा। इसके बाद नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कह रहा है कि आपका डोर नंबर, ठीक है, तो यहाँ पर डोर नंबर होगा तो लिखिएगा, नहीं होगा तो छोड़ दीजिएगा। यहाँ पर लाइन टू लिख रहा है लोकली, तो आप लिखिएगा, ये तो छोड़ दिएगा। अपने सिटी या टाउन का या विलेज का नाम आपको लिखना है, ध्यान रखिएगा। सिटी आपके शहर का हो जाएगा, टाउन आपके नगर कस्बा हो जाएगा और विलेज आपके गाँव का नाम हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्रम से आपको भरना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है आपका स्टेट कौन सा है, अपना यहाँ पर स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है, जो भी आपका स्टेट होगा आप इसमें से चूज कर लीजिएगा। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपसे डिस्ट्रिक्ट भी चूज करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ पर सारे चीज़ क्रम वाइज आपको करना पड़ेगा। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस जो आपका पोस्ट ऑफिस है, ध्यान रखिएगा बहुत सारे छात्र यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं कि पोस्ट ऑफिस में क्या लिखना है। जो भी पोस्ट आपका होगा, ठीक है, जो भी पोस्ट ऑफिस होगा आपको वहाँ पर लिखना है, मतलब कि जहाँ पर आपका पोस्ट ऑफिस है उसके ग्राम सभा का नाम आपको लिखना है। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको पिन कोड यहाँ पर लिखने के लिए कह रहा है, तो जो भी आपका पिन कोड होगा पिन कोड लिखिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यदि आप परमानेंट एड्रेस आपका जो भी होगा वो आप लिखिएगा, या आप पहले से जो ऊपर एड्रेस आपने फिल किया है यदि आपका वही है तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है। तो आपको सिंपल इस पर जब टिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक ये पूरी यहाँ पर जानकारी ऑटोमेटिक आपका ले लेगा। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये जो फॉर्म है आप किस पे भर रहे हैं, हाई स्कूल पे भर रहे हैं या आठवीं पे भर रहे हैं, तो आप यदि आठवीं पे भर रहे हैं, क्योंकि कुछ ही ट्रेड जो ऐसे थे जो कि आठवीं पे थे, तो आठवीं पे भरना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको टोटल यहाँ पर आपको मार्क यहाँ पर लिखना है। उसके बाद कितना आपने प्राप्त किया, कितना परसेंटेज हुआ। जब आप ये दोनों फिल करेंगे तो ऑटोमेटिक ये परसेंटेज निकाल देगा, आपको यहाँ पर परसेंटेज निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। किस ईयर आपने पास किया ये आपको लिख देना है। सेम आपको यहाँ पर भी लिखना है। देखिए दसवीं पे बहुत सारे छात्र फॉर्म को फिलअप करें, क्योंकि यहाँ पर आठवीं पे बहुत ही कम वैकेंसी देखने को मिली है। तो यहाँ पर दसवीं वाले क्या करेंगे, अपना यह भी जो रोल नंबर होगा यहाँ पर लिख लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देख लीजिए किस बोर्ड से आपने यहाँ पर दसवीं पास किया, तो सिंपली आप इस पर सेलेक्ट बोर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे बोर्ड का नाम आ जाएगा। तो जिस बोर्ड से आपने दसवीं पास किया है उस बोर्ड पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, यूपी बोर्ड, ठीक है, यूपी बोर्ड बोर्ड से इन्होंने किया तो हम यहाँ पर यूपी बोर्ड पे क्लिक कर देंगे। नीचे आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको मोबाइल सॉरी यहाँ पर आपको डालना है कितना आपका यहाँ पर टोटल मार्क था, कितना आपने प्राप्त किया, परसेंटेज कितना हुआ, तो ये सारी चीज़ आप भर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, पासिंग ईयर आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, मतलब किस साल आपने दसवीं पास किया। अब यहाँ पर आईटीआई का इन्फॉर्मेशन आपको भरना है, आईटीआई सर्टिफिकेट नंबर, जो कि जिन छात्रों का सर्टिफिकेट आ चुका है वो लोग यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर डालेंगे, या आपको जानकारी नहीं सर्टिफिकेट नंबर की तो आप वेबसाइट से देख लीजिएगा सर्टिफिकेट नंबर। उसके बाद किस संस्था से आपने आईटीआई किया है उस संस्था का नाम होना चाहिए, मतलब कि आपके कॉलेज का नाम होना चाहिए, जिस आईटीआई कॉलेज का नाम। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है कि पासिंग ईयर आपका क्या है, तो पासिंग ईयर आपको सिंपली भरना है। और नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर ऑब्जर्वेशन भरना है, मतलब कितना यहाँ पर मार्क था, कितना मैक्सिमम मार्क था और यहाँ पर परसेंटेज आपका कितना है, सारी प्रक्रिया आपको यहाँ पर तीन में भरनी है। ये दोनों भरेंगे तो ऑटोमेटिक आपका ये परसेंटेज उठा लेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। नीचे आ जाइए तो यहाँ पर कह रहा है जो कि डिक्लेरेशन कह रहा है, मतलब कि ऊपर जो भरे हुए चीज़ें आप बिल्कुल मिला लीजिएगा, सही है। तो आपको क्या क्या करना है, आपको सिंपल यहाँ पर टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सिंपली टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और नीचे आप आ जाइए तो आपको यहाँ पर कैप्चर कोड यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आपको क्या करना है, कैप्चर कोड आपको यहाँ पर नीचे फिल करना है, जैसे कि पाँच और यहाँ पर एक आठ नौ एक शून्य यहाँ पर लिखा गया, तो सिंपली आपको इसमें फिल करना है और यहाँ पर क्या करना है, क्लिक टू कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं सारी प्रक्रिया यहाँ पे भर के उसके बाद अगला प्रोसेस आपको बताता हूँ क्या करना है।
देखिए सारी प्रक्रिया भरने के बाद आपको एक बार मिला लेना है। यहाँ पर मैं क्रम वाइज यहाँ पर मिला लेता हूँ, आप भी अपना यहाँ पर क्रम वाइज मिला लीजिएगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख लीजिए, बिल्कुल आप क्रम वाइज मिला लीजिएगा, बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए, नहीं तो दोबारा यहाँ पर आपको रीडायरेक्ट कर देगा जहाँ पर आपका गलत होगा। सारी चीज़ यहाँ पर मिला लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर ध्यान रखिएगा, कुछ लोग यहाँ पर गलत कर देते हैं, जो कि यहाँ पर जो आपका यहाँ पर पासिंग ईयर है और कितना आपने नंबर प्राप्त किया, आपने कितना यहाँ पर नंबर प्राप्त किया ये आपको यहाँ पर लिखना है पहले वाले खाने में, और दूसरे वाले में आपका कितना यहाँ पर था, मतलब कि टोटल मार्क कितना था ये आपको लिखना है। सेम आपको चीज़ यहाँ पर आईटीआई में भी आपको देखने को मिल जाती है। आईटीआई में भी आपको यही प्रक्रिया आपको फिल करना है, जैसे कि आपने कितना प्राप्त किया अंक और कितने आपका पूर्णांक था ये आपको लिखना है, और ये जो ऑटोमेटिक है परसेंटेज ले लेगा। नीचे आप आ जाइए और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक और सिक्योरिटी की, आपको क्या करना है यहाँ पर आपको इसमें फिल करना है, जैसे कि बावन छियालीस पाँच है, तो चलिए यहाँ पर हम कर देते हैं बावन छियालीस पाँच, ठीक है। एक बार मिला लीजिएगा, नहीं तो दोबारा आपको उसी पे रीडायरेक्ट कर देगा, गलत होगा तो। बावन छियालीस पाँच आपको सिंपली क्या करना है, नीचे आपको क्लिक टू कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते ये देखिए please enter the correct security key, यहाँ पर दोबारा यहाँ पे कह रहा है यहाँ पर अटैच कर लें बावन छियालीस और मैंने यहाँ पर सैंतालीस लिख दिया था। अब देखिए यहाँ पर जब लिखेंगे छियालीस पाँच, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर छियालीस पाँच हो गया। अब आपको क्या करना है, आपको दोबारा यहाँ पर क्लिक टू कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे कह रहा है कि please check if you all data friend been correctly filled up before, मतलब कि कह रहा है कि यदि आप कोई भी गलत गए हैं तो आप कैंसिल पे करके दोबारा चेक कर सकते हैं, अन्यथा आप ओके पे क्लिक कीजिए। तो हमारा बिल्कुल सही है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। पहले आप यहाँ पर जो भी आपने डिटेल्स यहाँ पर फिल किया है नीचे आप जाकर यहाँ पर मिला लीजिएगा और मिलाने के बाद आपको लग रहा है कि हमने जो भी यहाँ पर अपना डिटेल्स यहाँ पर फिल किया है कोई भी गलत नहीं है, तो आपको ऊपर क्लिक करना है। और यदि आप कोई भी डिटेल्स इसमें चेंज करना चाहते हैं तो नीचे आपको साफ तौर पे लिखा हुआ नजर आ जाएगा no I want to change same details, तो आपको क्या करना है नीचे क्लिक करना है। तो हमको यहाँ पर कोई भी चीज़ यहाँ पर चेंज नहीं करनी, बिल्कुल जो भी हमने लिखा है बिल्कुल सही लिखा है। तो हमको क्या करना है ऊपर वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे आपको यहाँ पर क्या करना है एक कंटिन्यू का यहाँ पर ऑप्शन दिख जाएगा, आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये देखिए कोने में आपको यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा रहा है do you want to submit, क्या आप फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का प्रोसेसिंग होता हुआ नज़र आ जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा गया है कि आपका जो भी कैंडिडेट का नाम है जिसका आप फॉर्म फिलअप करें यहाँ पर नाम आएगा और यहाँ पर लिखा गया है साफ साफ congratulation your primary registration successfully.
खोलिए और ये जो नंबर है आप इसको लिख लीजिएगा। आप क्या कहिए लिखना यहाँ पर आपके पास अभी मोबाइल या कोई भी यहाँ पर पेन है तो आपको सीधे क्या करना है, एक स्क्रीनशॉट ले लेना है और यहाँ पर बगल में छोड़ देना है। आपके मोबाइल में ये आपका हो गया। अब आपको करना है क्या है साथियों, ध्यान रखिएगा, एक आपके पास जो भी आपने ईमेल आईडी दिया होगा, ईमेल आईडी पे भी मैसेज गया होगा, या आप यहाँ पर देख लीजिएगा क्लिक हर टू लॉग इन लिखा है, तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको click here to log in पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसे कि ये ओपन हो रहा है देख सकते हैं आप। अब आपको क्या करना है, जो आपने अभी रजिस्ट्रेशन किया है उसका आपको यहाँ पर फिल करना है और जो आपका डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पर सिक्योरिटी के तौर पे पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ हो जाएगा और यहाँ पर आपका जो यहाँ पर जी ई डी जेड एच ये कैप्चर कोड लिखा गया सिक्योरिटी की, आपको इसमें इंटर करना है और इंटर करने पर के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं सारी प्रक्रिया करके आगे का स्टेप आपको बताता हूँ। सारी प्रक्रिया फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। आप ध्यान से देखिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहाँ पर करना क्या है। ध्यान से देख लीजिए और यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि बहुत ही आसान तरीका में आपको बताया गया। ऐसा आसान तरीका आपको कोई भी नहीं बताएगा और आसानी से आपको क्या करना है, यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने टिक किया है, आपको लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पर आपको एक click here to fill unit preference का ऑप्शन दिख जाएगा, नीचे आप देख सकते हैं। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें यहाँ पर प्रेफरेंस सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है कि यूनिट प्रेफरेंस फर्स्ट और सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फाइव और यहाँ पर सिक्स को सेलेक्ट कीजिए। तो जो भी यहाँ पर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, मतलब कि जिस यहाँ पर जो आपकी यूनिट वाइज यूनिट वाइज निकालेंगे, तो सबसे पहले आप किस यूनिट को सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पर पहले वाले को सेलेक्ट करते हैं। अपने अनुसार आप सेलेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई भी ये नहीं है कि आप इसको सेलेक्ट करेंगे या आप इसको सेलेक्ट करें, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं कर लीजिए, क्योंकि हर एक में आपको अलग-अलग यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ध्यान रखिएगा जो भी यूनिट आप सेलेक्ट करें वो आपका अलग-अलग होना चाहिए, एक ही सेम नहीं होना चाहिए, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपका गलत हो जाएगा। नीचे यहाँ पर फाइव नंबर में भी कर सकते हैं, जो भी यहाँ पर बचा हुआ है सब कुछ आपको सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद साथियों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सिंपली सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करने तो यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया please check if all the data filled have been correctly filled up before clicking up button, मतलब यहाँ पर क्लिक ऑन बटन के कह रहा है, मतलब कि आप सही सही यदि फिल किए तो आपको ओके पे क्लिक करना है। तो हमने बिल्कुल सही किया तो हम सिंपली ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सारी प्रक्रिया हमारा फिल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन और यहाँ पर आपको सारी चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पर आपको फ़ोटो अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर अपना फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करना है। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है सिग्नेचर अपलोड करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर आपको सिग्नेचर अपलोड करना है चूज फाइल पे क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पर आपसे कह रहा है कि थंब इंप्रेशन अपलोड कीजिए, थंब इंप्रेशन अपलोड करना पड़ेगा। चलिए मैं सारी प्रक्रिया आपको बताता हूँ step by step. Photo upload करने की प्रक्रिया से पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, ऊपर इसके बारे में कुछ अदर जानकारी दी गई। लेटेस्ट कलर होना चाहिए फोटो का, आपका फ्रंट फेस आपको दिखना चाहिए और इसका जो यहाँ पर साइज होना चाहिए 20 केबी से 50 केबी तक ही होना चाहिए। इसके बाद नीचे सिग्नेचर का अलग रखा गया दस के बी से चालीस के बी और यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो जो डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करने के लिए कह रहे हैं, नीचे आप आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर टेंथ का जो मार्कशीट है उसका यहाँ पर पीडीएफ अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट का जो यहाँ पर कह रहा है, देखिए यहाँ पर मार्कशीट कह रहा है अपलोड करने के लिए और यहाँ पर अपलोड टेंथ और सर्टिफिकेट कह रहा है, वही चीज़ है यहाँ पर दोनों चीज़ें अपलोड करने के लिए कह रहा है। उसके बाद यहाँ पर upload proof age certificate, age certificate के रूप में आप कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि आधार कार्ड होगा, पैन कार्ड हो गया, जो भी आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको आईटीआई का अपलोड मार्कशीट करा है, वो भी आपका पीडीएफ में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। चूज फाइल पे क्लिक करके अपने गए जो भी आपका मोबाइल होगा उसमें आप डॉक्यूमेंट पे जाइएगा तो वहाँ से आप जो भी आपका होगा वहाँ से अपलोड कर दीजिएगा। सारी प्रक्रिया करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ध्यान रखिएगा आपका एरर पहले शो होगा, क्योंकि ये जो वेबसाइट है अभी इसे फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और सबसे पहले आपको ये दिखा दिखाएगा कि यदि आप जनरल या ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो सौ रुपये आपको पेमेंट करना है, या आप एससी एसटी के अंतर्गत आते हैं तो आपको कोई भी यहाँ पर फीस पेमेंट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पर एससी एसटी वालों के लिए कोई भी फीस पेमेंट नहीं रखी गई, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। बाकी यहाँ से आप आसानी से सबमिट कर सकते हैं फॉर्म को, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा।